डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका Success Classes Technical Education में। मैं शुभम राजपूत आपके लिए लेकर आया हूँ मैथमेटिक्स फोर। स्टूडेंट, जैसा कि हमने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि जैसे ही आपका सिलेबस अपडेट हो जाएगा हम आपके लिए आपके नए सब्जेक्ट भी शुरू कर देंगे। तो अभी ए के डी यू यूनिवर्सिटी ने अपना सिलेबस अपडेट किया है, तो मैं आपके लिए Math IV में आपको पढ़ाऊंगा, जैसा कि मैंने आपसे पहले ही बताया था। तो आज Math IV के सिलेबस का हम डिस्कशन करेंगे और कल से हम लोग बिल्कुल इसके यूनिट बाय यूनिट आपको नोट्स प्रोवाइड करवाना शुरू कर देंगे और इनका सोल्यूशन भी आपको यहीं पर प्रोवाइड करवाएंगे। कल से आपका एक तरीके से मॉड्यूल वन हम शुरू कर देंगे और उसके बाद मॉड्यूल टू, थ्री, फोर, फाइव पूरा सिलेबस आपको यहीं पर कराया जाएगा। तो आज मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि Math IV में आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या इस सब्जेक्ट का कोड है और किस तरीके से आपको पढ़ना है। आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में आपको बेसिकली यही पढ़ाया जाएगा कि आपके सिलेबस में कौन-कौन से मैथ का कंटेंट इंक्लूड है और किस तरीके से आपको उसकी तैयारी करनी है। और इसी के साथ हम कल से आपके लिए लेक्चर अपलोड करना शुरू कर देंगे जिनमें आपके सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे और आपको अच्छे से सारी चीज़ों के बारे में बताया जाएगा। तो स्टूडेंट, मैं बात करता हूँ सबसे पहले ये सब्जेक्ट का नाम क्या है। देखिए स्टूडेंट, इस सब्जेक्ट का नाम मैथमेटिक्स फोर है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और जो इसका कोड है वो B A S three zero three या B A S four zero three होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि जब आप इसको फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ते हैं तब ये थ्री जीरो थ्री होता है और जब आप इसको इवन सेमेस्टर में पढ़ते हैं तब इसका code B A S four zero three होता है। तो आज हम करेंगे आपसे सिलेबस का डिस्कशन, इसका बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या क्या हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो इसके अंदर आपका जो सिलेबस है पांच मॉड्यूल के अंदर डिवाइडेड किया गया है और उन मॉड्यूल्स के अंदर क्या क्या आपको पढ़ना है आज उसकी डिटेल आपको जानकारी दी जाएगी और कल से आपको मॉड्यूल वन से लेक्चर मिलने शुरू हो जाएंगे। तो आइए स्टूडेंट बात करते हैं कि मॉड्यूल वन में क्या है। तो मॉड्यूल वन में डियर स्टूडेंट हमारे पास है पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। आपने जब ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा तो कहीं ना कहीं आपने पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन भी पढ़ी होगी थोड़ी बहुत। तो पार्शियल डिफरेंशिएशन का आपको यहाँ पर यूज करना है। और जो आपका प्रीवियस सेमेस्टर था, यानी आपने सेमेस्टर वन में भी पार्शियल डिफरेंशिएशन पढ़ा था, तो आपको यहाँ पर क्या पढ़ना है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़नी है। जैसे आपने लास्ट ईयर जब सेकंड सेमेस्टर होता है तो आपने वहां पर डिफरेंशियल इक्वेशन की बहुत डिटेल में स्टडी की थी, लेकिन वो कौन सी वाली डिफरेंशियल इक्वेशन थी, वो ऑर्डिनरी वाली डिफरेंशियल इक्वेशन थी। लेकिन अब इस बार आपको कौन सी पढ़नी है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़नी है। और जो आपका मॉड्यूल वन और मॉड्यूल टू है वो बेसिकली पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है। तो डियर स्टूडेंट, कल जब हम शुरू करेंगे तो सबसे पहले आपका टॉपिक लेंगे origin of partial differential equation, कि कहाँ से ये बनती है, क्यों बन जाती है और इनका फॉर्मेशन करने का क्या तरीका होता है। तो हमें कल एक कल जब हम शुरुआत करेंगे आपके लेक्चर्स की तो सबसे शुरू में आपको ये बताया जाएगा कि पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन होती क्या है, क्यों इनको बनाया जाता है या क्या हम इनका यूज करते हैं, या किस किस तरीके से कौन कौन से ऐसे मेथड हैं जिनसे आप अपने सिंपल इक्वेशन को पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो कल हम ओरिजिन की बात करेंगे पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन की। इसके बाद जब हम आगे बढ़ेंगे तो linear and non linear partial differential equation of first order. देखिए पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन चूंकि अपने आप में एक बहुत वाइड टॉपिक है, लेकिन उसमें से भी आपको कितना पढ़ना है तो इसमें हम बात करेंगे लीनियर और non linear partial differential equation of first order की। ये ऑर्डर क्या होगा, डिग्री क्या होगी, कल आपको बिल्कुल डिटेल में बताया जाएगा। आज के लेक्चर का जो ऑब्जेक्टिव है वो आपको आपके सिलेबस से थोड़ा फैमिलियर कराना है। इसके बाद हम बात करेंगे Lagrange's equation, Lagrange's equation method to solve linear partial differential equation. देखिए एक लैग्रांजीज मेथड होता है हमारे पास जो ही काफी इंपॉर्टेंट होता है, एवरी ईयर वहां से एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो वहां पर हम करते क्या है कि लैग्रांजीज मेथड का यूज करके किस तरीके से आप पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का किस तरीके से आप सोल्यूशन कर सकते हैं। जब आप स्टूडेंट आगे बढ़ेंगे तो एक मेथड और है हमारे पास, Charpit method to solve non linear partial differential equation. Student जैसा कि आपने अभी ऊपर देखा है कि आपको लीनियर एंड नॉन लीनियर दोनों ही पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़नी है। तो इसमें जैसे लीनियर के सोल्यूशन के लिए हम जनरली लैग्रांजीज मेथड का यूज करेंगे, नॉन लीनियर के सोल्यूशन के लिए हम चारपीट मेथड का भी यूज कर सकते हैं। दोनों ही मेथड बहुत अच्छे हैं और एग्जाम में यहाँ से एवरी ईयर एक दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। इसके बाद बात करेंगे solution of linear partial differential equation of higher order with constant coefficient. Student ये भी पोर्शन एक ऐसा है, जैसे लास्ट ईयर आपने जब ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ी थी तो वहां पर आपने कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और पर्टिकुलर इंटीग्रल को बहुत अच्छे से पढ़ा था। तो वैसे ही कुछ सिमिलर से रूल हैं जो कि ऑर्डिनरी में यूज होते थे, वैसे ही आपके कुछ रूल पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए भी यूज होंगे। तो वहां भी आपको इस तरीके से अपने रूल्स तैयार करने हैं और इनका पूरा एप्लीकेशन आपको यहाँ पर करना है। इसके बाद स्टूडेंट लास्ट में आप पढ़ेंगे equation reducible to linear partial differential equation with constant coefficient. ये स्टूडेंट कुछ इस तरीके का टॉपिक है, जैसे लास्ट ईयर आपने ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में कोशी आइलर डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ी थी, तो वहां पर आप करते क्या थे, आपकी इक्वेशन आपको डायरेक्ट फॉर्म में दी हुई नहीं होती है, वहां पर आप कुछ ट्रांसफॉर्मेशन का यूज करते हैं और अपनी इक्वेशन को लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट करते हैं। तो इस टाइप की इक्वेशन आपको यहाँ पर पढ़नी है। कहने का मतलब ये है जो मॉड्यूल वन है वो आपका पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का आपको इंट्रोडक्टरी पढ़ाया जाएगा और उसके बाद पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन करने के मेथड्स आपको पढ़ाए जाएंगे। इसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं मॉड्यूल सेकंड की। तो मॉड्यूल सेकंड में स्टूडेंट लिखा हुआ है application of partial differential equation and Fourier transform. थोड़ा सा अब इसके अंदर इस यूनिट को बढ़ा दिया गया है, पहले ये केवल एप्लीकेशन होती थी पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन की, लेकिन अब इसके अंदर फोरियर ट्रांसफॉर्म को भी इन्वॉल्व किया गया है और उसको भी इंक्लूड किया गया है इस साल से। तो इसमें करना क्या है स्टूडेंट, हमारे पास एक मेथड होता है जिसका नाम होता है method of separation of variable. ये एक सिंगल मेथड है, लेकिन इसी का यूज करके आपको अलग अलग कंडीशन की जो आपकी पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन होती हैं उन सबका सोल्यूशन आपको करना होता है या फिर उनका एप्लीकेशन पोर्शन आप लोगों को यहाँ पर पढ़ना होता है। जैसे आप इसकी इसी मेथड के थ्रू आप सोल्व करेंगे solution of one dimensional heat equation. तो पहले तो आपको ये बताया जाएगा वन डायमेंशनल हीट इक्वेशन क्या होती है। वन डायमेंशनल हीट इक्वेशन के बाद उसकी कुछ बाउंड्री कंडीशंस होती हैं, उन कंडीशंस का यूज करते हुए आपको इस मेथड को अप्लाई करते हुए यहाँ पर आपको अपने क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। तो basically this unit is based on application of partial differential equation in engineering and various type of problem.
इसके बाद स्टूडेंट बात करेंगे वेव इक्वेशन की। ये वेव इक्वेशन क्या होती है ये आपको बताया जाएगा। वेव इक्वेशन का आप सोल्यूशन किस तरीके से method of separation of variable का यूज करके कर सकते हैं ये भी आपको सिखाया जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट ये काफी इंपॉर्टेंट है टू डायमेंशनल हीट इक्वेशन। अब इसमें एक यहाँ पर लिख दिया गया है ओनली लाप्लास इक्वेशन, क्योंकि इसके अंदर पहले दो या तीन टाइप की इक्वेशन इन्वॉल्व होती थी, अब यहाँ पर क्या करते हैं आप केवल लाप्लास इक्वेशन का यूज करके ही आप यहाँ पर आपको पढ़ना है। टू डायमेंशनल में केवल आप अब आगे ओनली लाप्लास इक्वेशन पढ़ेंगे। इसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म की। अब ये एक नया टॉपिक इसके अंदर इंक्लूड किया गया है, तो यहाँ पर आपको पढ़ना कि जैसे आपने लास्ट ईयर फोरियर ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ा था, तो यहाँ पर आपको क्या पढ़ना है, कॉम्प्लेक्स फोरियर ट्रांसफॉर्म पढ़ना है। और इसके साथ साथ इसके दो दो इसकी वेरिएशन होते हैं, दो इसके वेरिएंट होते हैं, फोरियर साइन ट्रांसफॉर्मेशन और फोरियर कोसाइन ट्रांसफॉर्मेशन। तो दोनों का ही आपको इसमें यूज करना है और इनका यूज करके आपको अपनी पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के सोल्यूशन की ओर जाना है। इसके बाद हम बात करेंगे इनवर्स ट्रांसफॉर्म की और कन्वोल्यूशन थ्योरम की। जब आपने फोरियर ट्रांसफॉर्म पढ़ा था तो वहां पर भी आप क्या करते थे, एक कन्वोल्यूशन थ्योरम आपको वहां भी दी हुई थी, ये उसी का एक एक्सटेंशन है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे application of Fourier transform to solve partial differential equation. Last year student जैसे आपने फोरियर ट्रांसफॉर्म का भी यूज किया था, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का यूज किया था, थोड़ा सा लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन का यूज करके भी आपने ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन किया था, लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फोरियर ट्रांसफॉर्म का यूज करके आपको पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन आपको यहाँ पर करना है। इसके बाद स्टूडेंट बढ़ते हैं हमारा मॉड्यूल नंबर थ्री, उसके अंदर क्या है। देखिए स्टूडेंट, आपका जो सिलेबस है वो पूरा दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट और सेकंड मॉड्यूल में आप लोग पढ़ते हैं पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन और उसके एप्लीकेशन, लेकिन जो आपकी मॉड्यूल नंबर थर्ड है, मॉड्यूल नंबर फोर है, मॉड्यूल नंबर फाइव है, वहां पर आपको स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी पढ़नी है। ठीक है, तो आपकी जो मॉड्यूल थर्ड है वो है बेसिकली उसका नाम है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स वन। तो इसमें आपको क्या करना है, स्टैटिक्स का पोर्शन पढ़ना है। स्टैटिक्स आपकी बहुत ज़्यादा सहायता करी, करती है इस पेपर को क्वालिफाई करने में, अच्छे मार्क्स लाने में। स्टैटिक्स से आप थोड़ा बहुत फैमिलियर भी होते हैं, आप पहले से पढ़कर आते हैं। तो फर्स्ट जो आपकी यूनिट है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स वन, उसमें आपको क्या करना है, जो आपकी सेंट्रल टेंडेंसी होती है, लाइक जैसे मीन, मोड, मीडियन, उसके बारे में आपको पढ़ना है। उन्हीं को सेंट्रल टेंडेंसी भी बोल दिया जाता है, मीन, मोड, मीडियन। उसके बारे में आपको बेसिक बेसिक से बिल्कुल अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि उसी का आगे फिर आपका यूज होगा। जैसा आप आगे पढ़ेंगे, मोमेंट्स आप पढ़ेंगे, स्क्यूनेस पढ़ेंगे, कोर्टोसिस पढ़ेंगे, इन सबके अंदर आपका मीन, मोड, मीडियन का ही आपको इस्तेमाल करना है। इसके बाद स्टूडेंट जब थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तो एक हमारे पास टॉपिक होता है कर्व फिटिंग। ये स्टूडेंट एक श्योर टॉपिक होता है जहां से एवरी ईयर दस मार्क का आपका क्वेश्चन आता ही आता है। तो यहाँ पर कर्व फिटिंग के आपके बहुत सारे अलग अलग टाइप के कर्व्स होते हैं, लाइक स्ट्रेट लाइन होती है, आपका पैराबोला होता है, एक्सपोनेंशियल कर्व होते हैं। तो उनको आपको क्या करना है, एक डाटा आपको दिया हुआ होता है, उस डाटा के लिए आपको एक मेथड होता है जिसका नाम होता है मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर। इस मेथड का यूज करके आपको उन सब कर्व को फिटिंग करना होता है, मतलब उन कर्व की इक्वेशन एक तरीके से कन्फाइंड करनी होती है। तो स्टूडेंट यहाँ से एक श्योर क्वेश्चन आता है एवरी ईयर, तो आपको इस पोर्शन को काफी अच्छे से पढ़ना है।
और मैं बार बार स्टूडेंट आपसे कहूँगा कि जो स्टैटिक्स की आपकी तीन यूनिट है वो बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होंगी आपको इस पेपर को क्वालिफाई करने के लिए। इसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं, आपके पास जैसे ये एक कर्व का ही टाइप दे रखा है, एक्सपोनेंशियल कर्व आपको दिया हुआ है, ये इसी का एक प्रकार है। इसके बाद बात करेंगे कोरिलेशन एंड रैंक कोरिलेशन की। देखिए कोरिलेशन और रिग्रेशन से भी एक क्वेश्चन श्योर आता है, बड़ा क्वेश्चन और छोटे क्वेश्चन भी यहाँ से अक्सर बन जाते हैं, तो ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है दोनों टॉपिक, कोरिलेशन और रैंक कोरिलेशन दोनों आपको पढ़ने हैं। और इसके बाद जो इसका लास्ट होगा उसमें आपको रिग्रेशन एनालिसिस पढ़ना है, रिग्रेशन लाइन पढ़नी है वाई की एक्स पर और एक्स की वाई पर। देखिए रिग्रेशन के आपके दो टाइप होते हैं, regression line Y on X या regression line X on Y होती है। ठीक है स्टूडेंट, तो आगे देखते हैं आगे आपको क्या पढ़ना है। मॉड्यूल नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं, मॉड्यूल नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए स्टूडेंट मॉड्यूल नंबर फोर में आपको दे रखा है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स टू। मैंने कहा कि आपको तीन जो बात की यूनिट है आपके सिलेबस की, उसके अंदर आपका पूरा स्टैटिक्स का ब्रॉड स्टडी आपको पढ़नी है। तो यहाँ पर देखिए स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स टू में आपके लिए क्या क्या कंटेंट होता है वो आप देख सकते हैं। इसमें आपको बेसिकली पढ़ना क्या है, प्रोबेबिलिटी रैंडम वेरिएबल, यानी आपको सबसे पहले इसके लिए प्रोबेबिलिटी का बेसिक आइडिया आपको होना बहुत जरूरी है। ट्वेल्थ क्लास में आपको जब पढ़ाया जाता है तो प्रोबेबिलिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया जाता था, वो इसलिए बताया जाता है क्योंकि इंजीनियरिंग मैथ में बहुत ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है। तो पहले तो आप प्रोबेबिलिटी का बेसिक पढ़ेंगे और उसके बाद आप पढ़ेंगे प्रोबेबिलिटी रैंडम वेरिएबल, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस दो टाइप के होते हैं, तो आपको ये पढ़ना है कि वो किस तरीके से काम करते हैं। प्रोबेबिलिटी तो आप पढ़ते हैं, लेकिन प्रोबेबिलिटी के बेसिक के साथ अब आपको क्या करना है, इनका रैंडम वेरिएबल भी पढ़ने हैं, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस। इसके बाद हम बात करेंगे प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन की और प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन की। ये भी दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक हैं क्योंकि यहाँ से आपको आगे के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा मिल जाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे आगे इसमें एक्सपेक्टेशन एंड वेरिएंस की। देखिए एक्सपेक्टेशन और वेरिएंस का क्वेश्चन भी आजकल काफ़ी ज़्यादा आने लगा है, छोटे नंबर में या फिर ज़्यादा नंबर में भी आने लगा है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। इसके बाद हम बात करेंगे discrete and continuous probability distribution की। तो इसमें हमको करना क्या है, जैसा कि हमने बताया आपके रैंडम वेरिएबल दो टाइप के होते हैं, discrete random variable and continuous random variable. तो आपको करना क्या है यहाँ पर, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूअस जैसा आपने ऊपर वेरिएबल पढ़े थे, इसके बाद आपको क्या करना है, इनका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आपको पढ़ना है, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में आप क्या बोल देते हैं, discrete and continuous probability distribution की स्टडी बोल देते हैं। तो पहले तो आप क्या करेंगे, आपको रैंडम वेरिएबल पढ़ने हैं और इसके बाद क्या करना है आपको इन कॉन्टिन्यूअस और डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन को किस तरीके से जज किया जाता है, किस तरीके से आप इनकी वैल्यूज फाइंड आउट करते हैं, ये आपको सीखना है। इसके बाद स्टूडेंट बात करेंगे, तीन हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए तीनों ही डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या तो इनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर ऐसा होता है कि इनके मीन, मोड, मीडियन या फिर इस टाइप के इनके मोमेंट जनरेटिंग फंक्शन, इस टाइप के क्वेश्चन इनके ऊपर आजकल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो तीनों जो आपके ये डिस्ट्रीब्यूशन है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, तीनों से ही आपका एक बड़ा क्वेश्चन और एक छोटा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। तो ये काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट यूनिट रहेगी ये भी, लेकिन इसके लिए आपको प्रोबेबिलिटी का थोड़ा सा बेसिक अच्छे से पता होना चाहिए। अब स्टूडेंट बात करेंगे जो आपका लास्ट मॉड्यूल है, मॉड्यूल नंबर फाइव है, उसमें क्या पढ़ना है आपको।
स्टूडेंट देखिए आपका लास्ट मॉड्यूल है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स टू। इसके अंदर आपके क्या क्या आपको पर तैयार करना है। देखिए स्टूडेंट ये यूनिट अपने आप में कंपैरेटिवली आसान होती है। इसमें आपको करना क्या है, सैम्पलिंग थ्योरी पर काम करना है। सैम्पलिंग थ्योरी जैसा कि आप जानते हैं, जब आप किसी बहुत बड़े डेटा को लेते हैं तो बहुत बड़े डेटा की स्टडी करना पॉसिबल नहीं होता है डायरेक्टली। तो आप क्या करते हैं, वहाँ से कुछ सैंपल ले लेते हैं और उस सैंपल को स्टडी करने के बाद आप कहीं ना कहीं एक कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि इस डाटा के अंदर क्या क्या फाइंडिंग्स आपकी हो सकती हैं। तो यहाँ पर करना क्या है, आपको सैम्पलिंग थ्योरी पढ़नी है, किस तरीके से सैंपल्स को कलेक्ट किया जाता है, किस तरीके से आपके हाइपोथेसिस बनाए जाते हैं, किस तरीके से उनकी टेस्टिंग की जाती है। तो इसमें स्टूडेंट करना क्या है, देखिए आपको हाइपोथेसिस पढ़ना है, नल हाइपोथेसिस पढ़ना है, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस पढ़ना है। इन सब हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग फिर आपको अपने डाटा की स्टडी करनी होती है और फिर आपको ये बताना होता है कि आपका कौन सा हाइपोथेसिस एक्सेप्टेबल है और कौन सा हाइपोथेसिस आपका रिजेक्टेबल है। तो ये ये वाली जो यूनिट है स्टूडेंट कंपैरेटिवली इजी होती है। इसके अंदर आपको अपनी तरफ से एक हाइपोथेसिस मानना होता है, फिर उसके ऊपर आप कुछ टेस्ट लगाते हैं। जैसे टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस आपका नेक्स्ट टॉपिक होगा, तो उसमें आप क्या करते हैं, कुछ आपके बेसिक टर्म होते हैं like level of significance, confidence limit limit होती हैं और टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस होते हैं आपके, जैसे टी टेस्ट है, जेड टेस्ट है, काई स्क्वायर टेस्ट है। इन टेस्ट के ऊपर भी एवरी ईयर बड़ा क्वेश्चन जरूर आता है और chi square test one of the favourite of all the examiners. कोई भी पेपर सेट करते हैं तो काई स्क्वायर टेस्ट का एक क्वेश्चन जरूर आता है और कभी कभी छोटे क्वेश्चन में टी टेस्ट या जेड टेस्ट का क्वेश्चन भी आप लोगों को मिल जाता है। आजकल स्टूडेंट इसके क्वेश्चन भी काफी आने लगे हैं। स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल, अभी लास्ट सेमेस्टर की बात करें तो एस क्यू सी के ऊपर एक बिल्कुल डेफिनेशन लिखने के लिए आ गई थी कि what is S Q C, statistical quality control क्या है, डिफाइन इट। और ये दो नंबर का क्वेश्चन आ गया था, इसके अंदर आपको कुछ ज़्यादा नहीं लिखना था। आजकल इसके क्वेश्चन ही बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। और कंट्रोल चार्ट तो एवरी ईयर एक बनाने के लिए आना ही है, चाहे वो आपका पी चार्ट आए, एन पी चार्ट आए या सी चार्ट आए, कोई ना कोई एक चार्ट आपका आएगा जरूर। तो कहने का मतलब ये स्टूडेंट, ये यूनिट काफ़ी आपकी जो है ईजी होती है और यहाँ से आपको बड़े क्वेश्चन ही मिल जाते हैं और यहाँ से आपको छोटे क्वेश्चन मिलने की पूरी संभावनाएं रहती हैं। तो आप इसको बिल्कुल अच्छे तैयार करेंगे, आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो स्टूडेंट होपफुली मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आज आपको आपके सिलेबस के बारे में हमने बताने की कोशिश की है, आप लोगों की समझ में जरूर आया होगा। कल से हम आपके मॉड्यूल वन से आपके टॉपिक वाइज टॉपिक आपके लेक्चर अपलोड करना शुरू कर देंगे। आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को भी शेयर करिए ताकि जो इन्फॉर्मेशन हम बच्चों तक पहुँचाना चाहते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचे। तो इन द एंड स्टूडेंट मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों से अपना फैमिलियर हों और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को चैनल के बारे में बताएं। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही, कल से आपके हम लेक्चर मॉड्यूल वन से अपलोड करना शुरू कर देंगे। Thanks student, thanks a lot.